दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि yono SBI में registration कैसे करते हैं। registration करने के लिए आपको yono SBI play store से इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके बाद आप इसे ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपके सामने में yono SBI का लोगो खुलेगा। उसके बाद यहाँ पे जो है registration का प्रोसेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लोकेशन का परमिशन दे देंगे, एग्जिस्टिंग SBI customer, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे अलाउ कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सिम सेलेक्ट करना पड़ता है और जो भी सिम आपके बैंक के साथ जुड़ा हुआ वो सिम को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद फिर से अलाउ पर क्लिक करेंगे ताकि आपके सिम को वेरीफाई किया जा सकता है। इसके बाद यहाँ पे सेव कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ समय आपको लगेगा, 30 सेकेंड या 15 सेकेंड का समय लग सकता है, क्योंकि सिम वेरिफिकेशन करने में यहाँ पे आपका समय लगेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पेज आ जाएगा, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे यूज़र नेम इंटर करेंगे और पासवर्ड इंटर करेंगे। उसके बाद ये रेफरल कोड ऑप्शनल है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। यूज़र नेम पासवर्ड देने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। जो भी आपके खाते में मोबाइल नंबर जुड़ा होगा उस पर OTP आएगा। उस OTP को यहाँ पे इंटर करेंगे। अगर किसी कारणवश OTP नहीं आता है तो रिसेंट OTP पे जब आप क्लिक करेंगे तो दोबारा आपका OTP आ जाएगा। OTP देने के बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ये टर्म एंड कंडीशन आ जाएगा, तो इसको आप रीड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे आप क्लिक कर लेंगे और ऐसा करने के बाद यहाँ पे सेट न्यू एमपिन आपको सेलेक्ट करना पड़ता है, जो कि 6 डिजिट का होता है। तो चलिए हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, वही यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे री इंटर में। तो यहाँ पे एमपिन हम यहाँ पे सेलेक्ट कर चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। ऐसा करने के बाद देखिए congratulation you have successfully register, तो ओके वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। देखिए मैसेज भी आ चुका है, आप जो है yono SBI में सक्सेसफुली लॉगिन कर चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिलता है।
YouTube search.
तो next करते जाएंगे, next करते जाएंगे।
Away Express First YouTube set me earn.
जैसे ही नेक्स्ट करते जाएंगे उसके बाद यहाँ पे आपका होम पेज आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पे फिर से हम इसको एमपिन के द्वारा लॉगिन करके दिखाते हैं। उसके बाद डायरेक्ट जब हम ओपन करेंगे तो यहाँ पे लॉगिन वाला पेज आएगा। उसके बाद यहाँ पे व्यू बैलेंस आएगा, तो यहीं से आप अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं एमपिन इंटर करके, या नहीं तो लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से भी आप yono SBI से लॉगिन कर सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फिर से दोबारा हम यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। और इस yono SBI से आप FD RD बना सकते हैं। साथ ही साथ जो भी यहाँ पे सर्विस दिया गया है, bill payment, train ticket booking कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सर्विस जो दिया जाता है, यहाँ पे बहुत सारा आप चेंज भी कर सकते हैं, जैसे सेटिंग दिया जाता है, फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं, अकाउंट अपना स्टेटस देख सकते हैं, डेबिट कार्ड मंगा सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं, चेकबुक मंगा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे सर्विस है जो कि आपको यहाँ पे दिया जाता है। उसके बाद सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए सेट एमपिन कर सकते हैं, दोबारा उसके बाद रीसेट इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड कर सकते हैं, रीसेट प्रोफाइल पासवर्ड कर सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पे ऐसे चीज़ है जो कि आप यहाँ पे yono SBI के माध्यम से आप अपने खाते को एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पे जब होम पेज पे आ जाएंगे, व्यू बैलेंस पे क्लिक करेंगे तो आपका बैलेंस दिखा दिया जाएगा। तो इस तरह से आप अपना yono SBI में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं।